Hello students, in this video we are going to read page number 7 for class 4 So many flowers, मतलब बहुत सारे फूल Here are some beautiful flowers, यहाँ को सुन्दर फूल है Read the descriptions and write their names Descriptions को हम लोग पढ़ेंगे और उसके नाम लिखेंगे Choose from the option, यहाँ पे option नीचे दिया गया इस option से choose करेंगे हम लोग, तब जाके यहाँ पे हम लोग लिखेंगे First में है, this beautiful flower is known for its sweet fragrance मतलब यहाँ खुबसूरत फूल अपनी मीठी खुस्बू के लिए जाना जाता है Fragrance का मतलब खुस्बू It blooms at night, यह कब खिलता है यह रात में खिलता है यहाँ पे है, blooms का मतलब खिलना, ठीक है, तो यहाँ पे होगा tuberose tuberose का मतलब रजनी गंधा Second में है, this flower is shaped like a saucer and grows on wines मतलब यह फूल कटोरे के अकार का होता है और wines पर उगता है It blooms in the early morning और यहाँ जल्थूबा जल्दी खिल जाता है तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा morning glory यहाँ पे option दिया गया morning glory तो यहाँ पे होगा morning glory, ठीक है यहाँ पे third में है, this is a small flower which appears in colors ranking from bright pink to pure white, मतलब यह एक छोटा फूल है जो चमकीले गुलाबी से लेकर pure white तक के रंगों में दिखाई देता है, some flowers have a center that resembles a monkey face मतलब कुछ फूलों में एक center होता है जो एक बंदर के चेहरे जैसा दिखता है ठीक है यहाँ पे दिख रहा है तो यहाँ पे होगा पैंजी ठीक है फूर में है this flower this flower comes in a variety of colors मतलब यह फूल बिभिन बढ़कार के रंगों में आता है it is largely used for decorative purposes मतलब यह काफी हद तक सजावटी उदेशियों के लिए यूज किया जाता है तो यहाँ पे होगा दा लिया ठीक है फिप्त में है this flower is known for its sweet this flower is known for its unique fragrance मतलब यह फूल अपनी अनोखी खुस्बू के लिए जाना जाता है fragrance का मतलब खुस्बू यूनी का मतलब अनोखा दा वायल एक्स्ट्रेक्टेड फ्रॉम इस फूल से निकला इस फूल से निकाला गया तेल perfumes में पर्योग किया जाता है perfumes बनाने में यूज किया जाता है तो यहां पर क्या होगा jasmine ठीक है jasmine means chamelee six में है this trumpet shaped flower comes in various colors मतलब यह trumpet के अकार का फूल होता है जो बिविन रंगों में आता है it blooms in spring और यह बसंत में खिलता है तो यहां पर क्या होगा यहां पर लिली ठीक है तो